मुख्यमंत्री वसुंध्रा राजे ने एक बार फिर जालावार को नई सौगाते दी मौका था मनोहर थाना में आयुजत महरानी अवंती बाई की मूर्ती अनावरंड का इस मौके पर मुख्यमंत्री राजे ने तीस नए माइक्रो डैम बनाने का एलान किया कारिक्रम में राज्यपाल कल्यांड सिंग और सीम राजे ने महरानी अवंती बाई लोधी के नव निर्मित प्रतिमा का अनावरं किया इसके बाद ही दोनों पास में ही आयुजत सभा स्थल पर पहुंचे जहां करीब 20,000 से ज्यादा महिला और पुरुष पहले से ही मौजूद थे मुख्यमंत्री वसुंध्रा राजे ने पंडाल में मौजूद लोगों का अभिवादन किया इस मौखे पर सभा को संबोधित करते हुए राजिपाल कल्यांट सिंग ने लोगों को संकर्द दिलाया कि वे अपने बच्चों को शिक्षा के लिए जागरुप करी उन्होंने कहा कि अगर अकबर महान है तो प्रेणा दाई प्रताप क्या है चाटुकार इतिहास कारों ने शिवाजी महराज को चूहा तक कह डाला फिर भी उनके प्रेणना स्रोद शिवाजी ही है ना की औरंग जेब राजिपाल ने लोधा समाज के चात्रवास को राजिपाल कोश से दस लाख रुपए सहायता राशी देने की घोशना भी की कारेकराम को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने बजट में की गई घोशनाओं की जानकारी दी उन्होंने कहा कि अवंति बाई ने पूरे समाज को गौरवानवित किया है उन्होंने समाज में कई बड़े बदलाफ किये राजे ने क्शेत्र के विकास के लिए सब काम किये 30 साल में जहलावार जिले का काया पलट हुआ है मुख्यमंत्री ने कई विकास कारियों का दिक्र किया और मनोहर थाना को कई सौगाते दी राजे ने 130 गामों को परवन योजना से जोडने का एलान किया और कहा कि 30 नए माइक्रो डेम बनाए जाएंगे इसी वजह से आज जालावार के अंदर, तीस साल के अंदर आप लोग देख सकते हो क्या हो गया है मैं रेलवे लाइन तो मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि जालावार तक पहुच जाएगी पर अब पहुच गई अब उसको और आगे बढ़ाने की बात ही मैं सोच भी नहीं सकती थी किती बड़ी-बड़ी पुलियां अपनी सब बन जाएगी और बारा से लेके जालावार तक, जालावार से लेके कोटा तक और कोटा से लेके जैपूर तक हम आराम से जालावार जैसे जगे से पहुच जाएगे लोधा समाच के आयोजन में आई भीर से राज्यपाल कल्यांट सिंग और मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे गद गद दिखे राज्यपाल कल्यांट सिंग ने ब्रिटिश काल के क्रांतिकारियों की मदद और शहादत का भी जिक्र किया हिमान्चु मित्तर के साथ महेश परिहार जी मीडिया जालावार और अब आपको दिखाते हैं महारानी अवंती भाई की मोर्ती के अनावरन कारिकर्ण के कुछ तस्वीर है पहले तस्वीर आपको दिखाते हैं जिसमें राजिपाल, कल्यान सिंग और सीम राजे ने मूर्ती का नावरन किया वहीं राजिपाल और सीम राजे का यहाँ पर स्वागत किया गया है इस मौकी पर सांसद दुश्शन्त भी मौजूद रहे वह एक आरकर में भारी संख्या में लोगों का हुजूम यहाँ पर दिखाए दिया और लोगों में उत्सा भी इस मौके पर साफने सराया